तो मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं इस प्लेटफॉर्म पे, जहां पे आपको बिल्कुल ऑथेंटिक और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन दी जाती है रिगार्डिंग एनी रिक्रूटमेंट या फिर कोई इन्फॉर्मेशन हो। तो चलिए बात करेंगे आज टीजीटी और पीजीटी के लिए साइंस के कौन सी किताबों को पढ़ा जाए, सिलेबस क्या होने वाला है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी टीजीटी पीजीटी साइंस के रिगार्डिंग। उससे पहले अगर आप नए हो then please do subscribe this channel and press the Chhotu bell icon. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप अप्लाई किया है आपने तो आपको टेंथ तक के जो बुक हैं वो कंप्लीट कर लेने हैं, और जिन्होंने पीजीटी के लिए अप्लाई किया है उन्हें ट्वेल्थ तक का पढ़ लेना होगा। लेकिन टीजीटी वाले के लिए जो डिफ़िकल्टी लेवल आएगी वो प्लस टू तक की आएगी, और जो पीजीटी वाले हैं उनकी जो डिफ़िकल्टी लेवल है वो ग्रेजुएशन तक आएगी। तो सबसे पहले देखिए, अगर आप टीजीटी या पीजीटी किसी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करना जा रहे हो, फंडामेंटल आपका बिल्कुल दुरुस्त होना चाहिए। तो बिल्कुल फंडामेंटल को दुरुस्त कौन करेगा, एनसीईआरटी। तो देखिए सारे क्वेश्चन तो एनसीईआरटी से आएंगे नहीं, बट अगर आपका कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं है तो फिर आप क्या ही कर पाओगे। तो एनसीईआरटी के बुक नाइन की यहाँ से देख सकते हो आप, टेन की देख सकते हो। यहाँ से देखो नाइन टेन की अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ ली तो आपका काम फिफ्टी परसेंट तो हो ही जाएगा। अब आगे देखिए मैं आपको दिखाता हूं, जो पीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए ये किताब बहुत ही फ्रूटफुल होगी, और टीजीटी वाले के लिए भी। पियर्सन पब्लिकेशन की किताब आती है, जो टीजीटी मैथमेटिक्स के लिए भी जिन्होंने अप्लाई किया है वो इस बुक को देख सकते हैं। मैथमेटिक्स यहाँ पे आप रिप्लेस कर देना, फ्लिपकार्ट पे आपको ये सारी बुक जो है अवेलेबल हो जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हो। और इनका जो स्टैंडर्ड है, अगर आपने क्लास टेन का लिया है तो डेफिनेटली ये प्लस टू का स्टैंडर्ड आपको प्रोवाइड कराएगा। देखो यहाँ पे आईआईटी फाउंडेशन है, यानी कि जो इंजीनियरिंग की तैयारी करते हैं उनके लिए ये किताब है, तो आपके लिए डेफिनेटली अच्छी किताब होने वाली है। मैंने पर्सनली इसे पढ़ा है और मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा आपको। आगे देखिए इलेवन और ट्वेल्थ के आपको जो है केमिस्ट्री की बुक एनसीईआरटी की पढ़ लेनी है। इलेवन और ट्वेल्थ की केमिस्ट्री हो या फिर फिजिक्स की किताब हो, वो भी आपको पढ़ लेना है। अब देखिए उससे पहले आपको मैं एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे दूं, अगर आप EMRS Eklavya model residential school की प्रिपरेशन कर रहे हो टीजीटी साइंस के लिए, तो प्रीवियस ईयर पेपर डेफिनेटली आपके लिए एक वाइटल रोल प्ले करने वाला है, एक क्रूशियल रोल प्ले करने वाला है। तो प्रीवियस ईयर पेपर आप कहाँ से लोगे, तो बिल्कुल आपको मैं बता दूं, आपको your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल लिख लेना है और अपना जो मोबाइल नंबर है उसे ज़रूर ड्रॉप करें ताकि आपसे कॉन्टैक्ट बनाया जा सके। तो मोबाइल नंबर आप मेंशन कर दें। दूसरी बात, इंस्टा पे हो तो फॉलो कर लो at the rate I Mithun Singh, वहाँ पे भी आप मुझे कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हो। आपको जो प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए या कोई और भी CDP के नोट्स वगैरह चाहिए होंगे तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। दूसरी बात, अब आप लोग, बहुत सारे लोग कमेंट में आएंगे और मुझे बोलेंगे कि EMRS का तो एग्ज़ाम हुआ ही नहीं है आज तक। तो देखिए डी ट्रिपल एस बी के पैटर्न को फॉलो करेगा आपका EMRS। तो D triple S B, K B और एन बी के जितने भी पेपर हैं मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। फिफ्टी रुपीज़ में मैं आपको एश्योर करता हूँ सेवेंटी प्लस पेपर आपको मिल जाएंगे। तो definitely you have to go with that. अगर आप लेना चाहते हो तो पेपर आप ईमेल कर सकते हो your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे, इंस्टा पे फॉलो कर लो at the rate I Mithun Singh पे। आगे बढ़ेंगे और अगली जो पेपर है आपके लिए यहाँ से देख सकते हो फिजिक्स की क्लास एट। अब आप लोग बोल रहे हो कि क्लास एट का तो पढ़ना नहीं है, लेकिन देखो ये है आईआईटी फाउंडेशन। तो क्लास एट का जो स्टैंडर्ड है एक्चुअली ये क्लास नाइन के भी पेपर को कवर करेगा। तो आप ले सकते हो पियर्सन पब्लिकेशन की ये बुक, बेहतरीन किताब है, एक बार आप खरीद के देख लो। मैथमेटिक्स वाले के लिए तो उन्होंने देख लिया तो उन्हें पता चल जाएगा पैटर्न क्या है इसका। अब देखिए सेम चीज़ है फिजिक्स के लिए भी आप नाइन का नाइन्थ का जो फिजिक्स है वो पियर्सन के लिए कंसीडर कर सकते हो। और क्लास इलेवन और ट्वेल्थ के भी फिजिक्स जो एनसीईआरटी है वो तो लेना ही है आपको, केमिस्ट्री भी लेनी है। अब देखिए एक और बात आती है ना कि अब सिलेबस क्या होने वाला है, तो मैंने आपको सिलेबस बता दिया। देखो कहीं पे भी मेंशन इन्होंने सिलेबस किया नहीं है, सिर्फ इतना लिख दिया है टीजीटी वाले के लिए क्लास टेंथ की सिलेबस है और जो पीजीटी के लिए जा रहे हैं उनके लिए सिलेबस क्या है ट्वेल्थ तक की है। लेकिन डिफिकल्टी लेवल डेफिनेटली टेन से ज़्यादा और ट्वेल्थ से ज़्यादा पूछा जाएगा। आगे बढ़ेंगे और केमिस्ट्री के लिए भी आप नाइन्थ और टेंथ की किताब यहाँ से देख सकते हो पियर्सन की। अब देखो एक्चुअली EMRS के एग्जाम हुए नहीं है, लेकिन आप अगर टीजीटी और पीजीटी के क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर चाहते हो लेने के लिए यूपी के एग्जामिनेशन के, तो आपके लिए यूथ कंपटीशन की जो बुक है ये बहुत ही काम की बुक रहने वाली है। आप इसे खरीद सकते हो, इसमें सॉल्व पेपर भी आपको मिल जाएंगे। तो ये बुक आप ऑनलाइन मंगा सकते हो, फ्लिपकार्ट और अमेज़न दोनों जगहों पे बिल्कुल अवेलेबल है, ये आप देख सकते हो। आर्मी वगैरह भी एग्ज़ाम जो डी ट्रिपल एस बी भी कराती है उसके लिए ये फ्रूटफुल एग्जामिनेशन के लिए बुक रहने वाली है। और एक और बात मैं के साथ इंक्लूड कर दूं, ये यूथ पब्लिकेशन का है। इसके अलावा आप अगर चाहो तो आप जो है जो फिजिक्स और केमिस्ट्री के बुक चलते हैं, जो आप उसे बोलते हो रेफरेंस बुक या कॉम्प्लीमेंट्री जो समझो आप, प्रदीप की फिजिक्स की बुक आती है और भी बहुत सारे पब्लिकेशन है, भारती भवन की बहुत सारी किताबें अच्छी होती है, तो आप नाइन टेन का वो बुक को भी पढ़ सकते हो। इससे आपके लिए बेनिफिशियल हो जाएगी, चीज़ें आसान हो जाएगी। अब देखिए यहाँ से आप मेरी ईमेल आईडी देख लो, अगर किन्हीं को प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए होगा your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो, या फिर इंस्टा पे हो तो do follow me at the rate I Mithun Singh पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। एक और बात मैं आपको मेंशन करके बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो CDP के नोट्स चाहिए होंगे जिनको या कंप्यूटर के भी नोट्स चाहिएंगे वो मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing.